हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? तो आइए मेरे साथ, मैं आज आपको Gur ki kheer बनाना सिखाती हूँ, क्योंकि चीनी की खीर तो आपने बहुत बार खाई होगी और लोगों को भी खिलाई होगी, लेकिन आज आप बनाइए, खुद भी खाइए और लोगों को भी खिलाइए और फिर तारीफ़ सुनिए खुद की। तो सबसे पहले देखिए, मैंने इस तरीके से चावल धो लिए। ये बासमती चावल है। ये बासमती चावल की एक क्वालिटी है। देखिए इसके दाने कितने छोटे हैं। ये बासमती चावल है, ये गांव से आए हैं, मेरे खेत के चावल हैं ये। तो इसी तरीके से मैंने इसको साफ़ करके और फिर इसके बाद उसको मैंने धो लिया है। और फिर मैंने क्या किया है, करीबन आधा किलो गुड़ लेकर के, आप जितना भी मीठा खाते हैं, जिस हिसाब से भी मीठा खाते हैं, तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल के गुड़ को पिघला लिया है और उसके बाद मैंने इसको छान लिया। आप भी इसको छान करके ही बनाएं, ये ज़रूरी बात है। उसके बाद एक कुकर ले लिया है और उसके अंदर मैंने ये गुड़ का पिघला हुआ पानी डाल दिया है। छान लेने से क्या होता है, इसमें किरकिरी हट जाती है और टेस्ट हमारे खाने में किरकिरापन नहीं आता है। उसके बाद मैंने ये धोए हुए चावल इसमें डाल दिए हैं और उसके बाद मैंने इसको सीटी लगा दी है। इसमें आपको कम से कम आठ से दस सीटी लगानी है तो ही ये पकेंगे। इसको पकने में बहुत टाइम लगता है। उसके बाद मैंने इसमें गाढ़ा दूध डाल दिया है, क्रीम वाला दूध है, फुल क्रीम वाला। आप भी क्रीम वाला दूध लें, उससे क्या होता है, गाढ़ी भी बनती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। जब Gur ki kheer ही बना रहे हैं तो टेस्ट तो ज़रूरी है, तो उसमें आप कोशिश करें कि क्रीम वाला दूध ही डालें और ऊपर से काजू बादाम डाल करके मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।